नमस्कार, स्वागत है आपका Chunav Aaj Tak पर। मैं हूं रवीश पाल सिंह। मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव से ठीक पहले गोंडवाना गणतंत्र पार्टी और बसपा के बीच में एक बड़ा समझौता हुआ है। इस समझौते के तहत बसपा 178 सीटों पर अपने उम्मीदवार उतारेगी, तो वहीं गोंडवाना गणतंत्र पार्टी बावन सीटों पर चुनाव लड़ेगी। दोनों ही राजनीतिक दलों ने यह तय किया है कि वो आपस में लड़ करके एक दूसरे की सीट पर अपने उम्मीदवार नहीं उतारेंगे। अब आज का विश्लेषण इसी पर है कि क्यों mayawati की पार्टी बसपा और गोंडवाना गणतंत्र पार्टी ने मध्य प्रदेश में ये खास समझौता किया है, क्योंकि मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ ये वो दो राज्य हैं जहां पे ये दोनों ही राजनीतिक दल एक साथ मिलकर चुनाव लड़ने वाले हैं। अब आपको ये तो मालूम ही होगा कि इंडी गठबंधन के तहत लोकसभा चुनाव के लिए तमाम जो विपक्षी दल हैं वो एक तरफ हो रहे हैं। बार-बार सवाल ये उठ रहा है कि जब वो लोकसभा चुनाव के लिए एक हैं तो फिर विधानसभा चुनाव के लिए अलग-अलग रणनीति क्यों अपनाई जा रही है। लेकिन इन सब के बीच में बसपा और गोंडवाना गणतंत्र पार्टी का ये गठबंधन, ये समझौता जो है, ये मध्य प्रदेश में कैसे Congress और भाजपा की मुश्किलें बढ़ा सकता है, आज का विश्लेषण इसी पर है। दरअसल mayawati एक तरीके से नई सोशल इंजीनियरिंग का फॉर्मूला मध्य प्रदेश के लिए देख रही हैं और यही वजह है कि उन्होंने यूपी की सीमा से लगते हुए जो जिले हैं वहां की ज्यादातर विधानसभा सीटों पर बसपा के लिए टिकट मांग लिए हैं, वहां पे बसपा चुनाव लड़ेगी। लेकिन इसके अलावा क्योंकि मध्य प्रदेश में करीब सैंतालीस ऐसी सीटें हैं जो एसटी रिजर्व्ड हैं और यहां पे गोंडवाना गणतंत्र पार्टी अपने उम्मीदवार उतारेगी। यानी यूपी की सीमा से लगते हुए वो इलाके जहां पे बड़ी संख्या में दलित और ओबीसी वोटर्स हैं वहां पे बसपा अपने उम्मीदवार उतारेगी, तो वहीं आदिवासी बहुल इलाकों के लिए गोंडवाना गणतंत्र पार्टी अपने उम्मीदवार उतारेगी। मध्य प्रदेश में अगर देखा जाए तो जो वोटर्स की सूची है उसके मुताबिक करीब बाईस फीसदी वोटर्स मध्य प्रदेश में आदिवासी वोटर्स हैं और माना जा रहा है कि mayawati की जो सोशल, अ, इंजीनियरिंग फॉर्मूला है उसके तहत ही ये सीटों का बंटवारा किया गया है और इसीलिए MP में गोंडवाना गणतंत्र पार्टी एक बड़ी ताकत के रूप में उभर सकती है यदि उसे mayawati की पार्टी का समर्थन साथ में मिल रहा है तो, खासतौर से आदिवासी बहुल इलाकों में। अब मध्य प्रदेश में एक तरफ भारतीय जनता पार्टी और Congress आदिवासी वोटर्स को जमकर लुभाने की कोशिशों में तो लगे हुए हैं, लेकिन उनकी इस कोशिशों पे mayawati की पार्टी बसपा और गोंडवाना गणतंत्र पार्टी पानी फेरते दिख रहे हैं। Congress एक तरफ आदिवासियों के ऊपर हो रहे अत्याचार का मुद्दा जोर शोर से उठाती है, सत्तारूढ़ दल पर जमकर हमलावर रहती है। प्रियंका गांधी मध्य प्रदेश आती हैं तो धार में टंटिया भील की जो प्रतिमा है उसका अनावरण किया जाता है। वो आपको बता दें कि शहडोल में rahul gandhi आते हैं, वो आदिवासी और वनवासी के बीच का जो अंतर है वो जनता को समझा करके जाते हैं। दूसरी तरफ सत्ता में बैठी भारतीय जनता पार्टी जिसके पास पूरी सत्ता है, वो आदिवासियों के उत्थान के लिए कई योजनाएं सामने कर रही हैं। इसके अलावा आदिवासियों के उत्थान के लिए पेसा एक्ट जो है उसे मध्य प्रदेश में लागू कर दिया गया है।
जल जंगल जमीन की बात करने वाले इस समुदाय को भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस पूरी तरीके से अपने साथ रखना चाहते हैं। भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने जनजाति गौरव दिवस जैसा बड़ा कार्यक्रम जो है वो आदिवासी वर्ग को लुभाने के लिए किया, जिसमें खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शिरकत की थी। इसके बाद प्रधानमंत्री शहडोल जाते हैं। शहडोल में जाकर के प्रधानमंत्री जो हैं वो आदिवासियों के बीच बैठते हैं, वहाँ की आदिवासी जन समुदाय के बीच जाकर के खाना खाते हैं। हाल ही में महाकौशल के जबलपुर आते हैं, वहां पर भी अगर देखा जाए तो महाकौशल में भी बड़ी संख्या में एसटी रिजर्व सीटें आती हैं। तो ये जो सोशल इंजीनियरिंग mayawati और गोंडवाना गणतंत्र पार्टी की देखने को मिल रही है, इस सोशल इंजीनियरिंग का नुकसान भाजपा और कांग्रेस, जो कि आदिवासी वर्ग के बीच अपनी पैठ बनाने में लगे हुए हैं, उसको हो सकता है। अब ये आदिवासी वोटर्स जो है मध्य प्रदेश में राजनीतिक दलों के लिए क्यों इतने महत्वपूर्ण हो जाते हैं, ये भी हम आपको बता देते हैं। मध्य प्रदेश में आदिवासियों के लिए करीब सैंतालीस सीटें रिजर्व्ड हैं एसटी के लिए। एससी रिजर्व सीटें हैं उसकी संख्या भी काफी ज्यादा है और अगर इन दोनों को हम मिला दें तो ये मध्य प्रदेश में 230 विधानसभा सीटों के लिए जो 116 सीटों का बहुमत का आंकड़ा होता है उससे थोड़े से कम ही है। अब इन सीटों पर जिसका कब्जा होगा, यानी जो राजनीतिक दल इन एसटी और एससी रिजर्व सीटों में से ज्यादातर सीटें जीतेगा, मध्य प्रदेश में उसका मुख्यमंत्री बनना लगभग तय हो जाएगा। क्योंकि अगर पहले के रिकॉर्ड को भी हम देखें तो आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में जो सैंतालीस एसटी रिजर्व सीटें हैं उनमें से जो सीट ज़्यादा जीतता है राजनीतिक दल उसकी सरकार बन जाती है। 2013 का रिकॉर्ड देखें तो इन सैंतालीस में से 30 सीटों पर भाजपा जीती थी और मुख्यमंत्री भाजपा का बना था, शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री बने थे तब। 2018 में ये रिकॉर्ड जो है थोड़ा सा पलटा और 2018 में अगर आपको बताएं तो जो एसटी रिजर्व सीटें हैं सैंतालीस सीटें, उनमें से 31 सीटों पर कांग्रेस का कब्जा होता है और फिर मध्य प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनती है। मतलब बिल्कुल साफ है, कांग्रेस हो या फिर भारतीय जनता पार्टी हो, वो बखूबी इस बात को जानते हैं कि MP की सत्ता पर काबिज होना है तो फिर एसटी सीटों पर या फिर ओबीसी सीटों पर अपनी पकड़ को मजबूत करना बेहद जरूरी है। लेकिन कांग्रेस और भाजपा के इसी सपने को गोंडवाना गणतंत्र पार्टी और बसपा साथ में मिलकर चुनाव लड़ते हैं तो काफी हद तक उसे धराशायी कर सकते हैं, क्योंकि इनका भी अपना जनाधार है। और मध्य प्रदेश में बसपा को वैसे भी कांग्रेस और भाजपा के बाद तीसरी बड़ी ताकत के रूप में देखा जाता है, जिसने एक बार सात विधानसभा सीटें जीतकर एक तरीके से मध्य प्रदेश में सियासी भूचाल खड़ा कर दिया था। पिछले विधानसभा चुनाव में भी कांग्रेस और भाजपा के बाद सबसे ज्यादा सीटें बसपा को ही मिली थी और इसलिए माना जा रहा है कि बसपा और गोंडवाना गणतंत्र पार्टी यदि मिलकर चुनाव लड़ने वाले हैं तो फिर भाजपा और कांग्रेस जैसी जमी जमाई पार्टियों के लिए मध्य प्रदेश में ये खतरे की एक बड़ी घंटी है।